अच्छा स्टूडेंट्स, आज हम अपनी Cisco Packet Tracer की लैब वन परफॉर्म करेंगे। जो बेसिक हम देखेंगे कि basic design peer to peer network कैसे किया जाता है। इनिशियली आप सब ये देखो कि आपकी जो PacketTracer का जो मेन विंडो है वो क्या किस तरह दिखाई देती है, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं। उसमें सबसे पहले आपके पास पीसीज मौजूद हैं। आप यहाँ देखो, आपके पास पीसी मौजूद है, लैपटॉप मौजूद है, सर्वर मौजूद है, प्रिंटर है, आईपी फ़ोन है, सिंपल फ़ोन है, टीवी है, स्मार्ट डिवाइसेस हैं और बहुत से डिवाइसेस मौजूद हैं यहाँ पे। और आप यहाँ पे बेसिक देखोगे तो आपके पास राउटर्स मौजूद हैं, यहाँ पे आपके पास स्विचेस मौजूद हैं, आपके पास केबल्स मौजूद हैं डिफरेंट टाइप्स की। तो इनिशियली हम एक बेसिक नेटवर्क ड्रॉ करेंगे यहाँ पे, जिसमें हमारे पास दो पीसीज होंगे, एक Peer to Peer network कहलाएगा। तो यहाँ से हम ऊपर जाएंगे, देखो ऊपर हमारे पास कुछ बेसिक टूल्स मौजूद हैं, जिसमें हमारे पास एक नोट लिखने के लिए एक हमारे पास नोट पैड मौजूद है, हमारे पास सर्कल ड्रॉ करने के लिए एक सर्कल मौजूद है, रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हैं हम। तो इनिशियली हम सबसे पहले एक नोट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो हमारे पास एक बॉक्स नज़र आ जाएगा। इसमें हम जो हम सबसे पहले लैब वन करना चाह रहे हैं, peer to peer network draw करेंगे, तो हम यहाँ पे हेडिंग दे देंगे Peer to Peer, या आप सिंपल इसको पी टू पी भी कह सकते हो, नेटवर्क। तो हमने सबसे पहले Peer to Peer network बनाना है और एस्केप का बटन दबाएंगे तो ये बाहर आ जाएगा। तो इसमें हमने क्या करना है, basically peer to peer network एक ऐसा नेटवर्क होता है जिसमें हमारे पास दो पार्टिसिपेंट्स हैं और उनके पास पीसीज मौजूद हैं या लैपटॉप्स मौजूद हैं या कोई और डिवाइसेस, स्मार्ट डिवाइस मौजूद है जो आपस में कनेक्शन इस्टेब्लिश करके अपना डाटा जो है वो ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, या दूसरे लफ्ज़ों में कहें कि डाटा कम्युनिकेशन करना चाहते हैं। तो हम क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पे हम दो पीसीज ले सकते हैं या आप लैपटॉप्स भी ले सकते हो। तो हम दो पीसी यहाँ से क्लिक करके ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। सिंपल एक पीसी ले लिया, दूसरा पीसी ले लिया हमने, और इनको अपनी मर्ज़ी से जो है पूरी स्क्रीन पे कहीं भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है पीसी ज़ीरो, आप इसका डबल क्लिक करके या इसका नाम भी चेंज कर सकते हो या सिंगल क्लिक करके आप इसका नाम चेंज कर सकते हो। तो इसमें आप लेट से कि आप कोई भी नाम दे दो, मैं यहाँ पे अली दे देता हूँ, और पीसी जो दूसरा है इसका नाम मैं लेट से कि अहमद दे देता हूँ। तो मैंने एक, अब अली का पीसी एक अहमद है। अब अली और अहमद आपस में एक Peer to Peer network बना के दोनों आपस में कुछ डाटा सेंड करना चाहते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हम किसी वायर के ज़रिए उन दोनों को कनेक्ट कर दें। अब यहाँ पे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि बेसिकली दो डिवाइसेस हैं और दोनों सेम कैटेगरी की हैं, यानी दोनों पीसीज हैं। तो हमेशा इस बात का लाजमी ख्याल रखना कि जब दो डिवाइसेस एक जैसी होती हैं तो उनमें यहाँ पे जो हम केबल लगाते हैं वो क्रॉस ओवर केबल लगाते हैं। यहाँ पे आप जब नीचे केबल्स में आप अपना माउस लेके जाओगे ना तो सब केबल्स के नाम आ जाते हैं। तो आप सबसे पहले जो आप सेम डिवाइसेस में जो केबल लगती है वो हमेशा क्रॉस ओवर केबल लगती है, तो हम इसलिए इस क्रॉस ओवर केबल पे जाके सेलेक्ट कर लेंगे।
और हम पीसी पे लेके जाएंगे और पीसी की जो फास्ट ईथरनेट पोर्ट यानी जो इंटरनेट पोर्ट होती है उन दोनों उन दोनों को हम आपस में ज्वाइन कर देंगे थ्रू फास्ट ईथरनेट पोर्ट। तो जैसे ही हम ज्वाइन करेंगे आपको यहाँ पे ग्रीन सिग्नल नज़र आना शुरू हो जाएगा। देखो दोनों टाइप दोनों तरह दोनों जगह पे आपको ग्रीन सिग्नल शो हो रहा है ना, तो इसका मतलब है कि दोनों ज्वाइन हो चुके हैं। अब हमने इन दोनों को तो आपस में ज्वाइन कर दिया, लेकिन अभी भी इन दोनों की कम्युनिकेशन तो नहीं हो सकती है जब तक इनमें जाके हम एक इन दोनों पीसीज को आईपी एड्रेस असाइन नहीं कर देते। तो आईपी एड्रेस असाइन करने के लिए हम अपने पीसी वन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही पीसी वन पे क्लिक करेंगे तो हमें ये विंडो शो होगी। आप देख सकते हो कि ये यहाँ पे पूरा पीसी शो हो रहा है आपको, यानी जो आपका डेस्कटॉप पीसी होता है ना, प्रॉपर नज़र आ रहा है कि पूरा एक पीसी है यानी। तो इसको अगर हम थोड़ा बड़ा करें, जूम इन करें इसमें, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक सीडी ड्राइव लगी हुई है, यहाँ पे बटन भी मौजूद है और नीचे आपकी जो मुख्तलिफ पोर्ट्स हैं यूएसबी की और ऑडियो की, वो प्रॉपर हर चीज़ मौजूद है। ये प्रॉपर एक पीसी है आपका, जैसे आप मार्केट से परचेज़ करके लाते हो ना, ये पूरा एक पीसी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसका बटन भी है और ये बटन ऑन है तभी ग्रीन लाइट यहाँ पे शो हो रही है। तो हमने क्या करना है, हमने सिंपल जाना है इसकी डेस्कटॉप में और डेस्कटॉप में यहाँ पे लिखा हुआ आईपी कॉन्फ़िगरेशन। तो आईपी कॉन्फ़िगरेशन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमने इसको कोई भी आईपी आईपी एड्रेस अलॉट कर देना है, किसी भी कैटेगरी का, किसी भी टाइप का। Let's say कि हम यहाँ पे असाइन करते हैं one dot two dot one six eight dot one dot one. ये हमने कोई भी एक रैंडम सा आईपी एड्रेस इसको असाइन कर दिया और इसकी जो नीचे वाली रो है उस पर जस्ट क्लिक करेंगे तो उसका सबनेट मास्क जो होता है वो खुद ब खुद उसको असाइन हो जाएगा। तो ये हमने यहाँ पे लिख दिया और हम सिंपल इसको बंद कर देंगे। इसी तरह का काम हम दूसरे अहमद के पीसी पे भी करेंगे और यहाँ पे भी हम डेस्कटॉप में जाएंगे, आईपी कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे और आईपी एड्रेस अलॉट कर देंगे उसी नेटवर्क का जो हमने पीछे दिया था। क्योंकि अगर ये यहाँ पे आईपी एड्रेस हम कोई और रैंडम सा दे देते हैं तो दोनों में कम्युनिकेशन तो नहीं होगी, क्योंकि हम बेसिकली एक LAN लोकल एरिया नेटवर्क बनाना चाह रहे हैं ना, यहाँ पे LAN नेटवर्क बनाना चाह रहे हैं। तो लोकल एरिया नेटवर्क में इस बात का लाजमी आपने ख्याल रखना है कि दोनों पीसीज के आईपी एड्रेस सेम होंगे, सेम नेटवर्क के होंगे, सिर्फ चेंजेस क्या आएगा one nine two dot one six eight dot one dot two. ये आखिरी जो नंबर होता है ना, इस नंबर को चेंज करना है। इसका मतलब ये कि दोनों एक ही नेटवर्क के हैं, एक ही क्लास के हैं आईपी एड्रेस। क्योंकि अगर आप क्लास चेंज कर दोगे या नेटवर्क चेंज कर दोगे तो दोनों में कम्युनिकेशन नहीं होगी। फिर आपको कम्युनिकेशन करवाने के लिए दोनों के बीच में राउटर लगाना पड़ेगा, तो वो हमारा वैन बन जाता है। इसलिए हम अभी हम LAN पे काम कर रहे हैं, लोकल एरिया नेटवर्क पे काम कर रहे हैं। तो लोकल एरिया नेटवर्क पे काम करने के लिए हमने आईपी एड्रेस की क्लास का और नेटवर्क का ख्याल रखना है। और यहाँ पे हम जस्ट क्लिक करेंगे तो सबनेट मास्क ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो हमने दोनों पीसीस को आईपी एड्रेस असाइन कर दिए हैं और सिंपल बंद कर दिया हमने।
अब हम अगला काम क्या करेंगे, थोड़ा सा हम अपने जो हमने एक नेटवर्क टोपोलॉजी डायग्राम बनाई है, इस बेसिकली इसको क्या कहते हैं, इसको एक टोपोलॉजी डायग्राम कहते हैं ना, नेटवर्क टोपोलॉजी डायग्राम। तो इस टोपोलॉजी डायग्राम को थोड़ा सा और खूबसूरत करने के लिए हम यहाँ पे सर्कल बना देते हैं। हमने सर्कल को क्लिक किया और यहाँ से आप उसकी शेप और कलर वगैरह चेंज कर सकते हो। तो हमने ब्लैक ही रखी है। तो हम सिंपल क्या करेंगे, एक सर्कल जो है वो ओवल की शेप का हम यहाँ बना देंगे, ताकि थोड़ा सा हमारा जो टोपोलॉजी डायग्राम है वो थोड़ी कह, कहते हैं थोड़ी सी खूबसूरत लगे थोड़े, या दूसरे अल्फाज में ये कह दो कि हमने इसमें थोड़े से शशके ऐड कर दिए हैं। तो अब दोबारा ऊपर एक नोट आपका मौजूद है, इस नोट पे क्लिक करोगे और यहाँ लिखोगे ताकि हम बता दें कि इस पीसी वन जो अली का पीसी है उसका आईपी एड्रेस क्या था। ये लिख लेते हैं, लिखना ज़रूरी नहीं है लेकिन लिख लो तो उसका फ़ायदा ये होता है कि आपको पता चल जाता है कि आपने इस पीसी को क्या आईपी एड्रेस अलॉट किया था, वो बार बार खोल के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसलिए हम दोनों के ऊपर उसके आईपी एड्रेस को मेंशन कर देंगे, one nine two dot one six eight dot one dot two. इसको हमने वन दिया था, इसको टू दिया था, हम इसलिए इन दोनों पीसीस के आईपी एड्रेस को उनके ऊपर ही शो कर देंगे। अच्छा, अब ये हमारी जो टोपोलॉजी डायग्राम है ये कंप्लीट हो गई है। अब हमने इसको चेक करना है कि हमने अली अहमद को कोई डाटा सेंड करना चाहता है या अहमद अली को कोई डाटा सेंड करना चाहता है, तो वो रियल टाइम में किस तरह होगा। आप गौर करो कि इस पूरी विंडो में कोने में रियल टाइम लिखा हुआ है। तो अभी हम पहले देखेंगे रियल टाइम में कैसे होता है। रियल टाइम में हमें डाटा जाता हुआ नज़र नहीं आएगा, लेकिन हम भेज रहे होंगे। तो हम किस तरह करेंगे रियल टाइम में काम, हम लेट से मान लो कि अली के पास कोई डाटा है, वो अहमद को सेंड करना चाहता है, तो हम पीसी वन पे क्लिक करेंगे अली के पीसी पे, और हमारे पास ये विंडो सामने आ जाएगी। डेस्कटॉप में जाके हम कमांड प्रॉम्प्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे पिंग। पिंग बेसिकली एक रैंडम सिग्नल होता है, एक सिग्नल होता है जो देखता है कि जो आपका अगला बंदा है जिससे आप कनेक्टेड हो वो सोया हुआ तो नहीं है, वो एक्टिव मोड में मौजूद है। तो हम पिंग लिखेंगे और अगले पीसी का I P address one nine two dot one six eight dot one dot two ये लिख के एंटर दबा देंगे। तो ये आप देखोगे यहाँ से रिप्लाई मौजूद हो रहा है, रिप्लाई आ रहा है, यानी हमें ये इंश्योर हो जाता है यहाँ पे कि अगला पीसी जो है वो एक्टिव है, वो सोया हुआ नहीं है या वो जाग रहा है इस टाइम। तो वहाँ से हमें रिप्लाई मौसूल हो गया। अब हम इसको बंद कर देंगे। अब हम अहमद के पीसी से अली के पीसी को एक रैंडम सिग्नल पिंग भेजेंगे। यहाँ लिखेंगे पिंग, उसका आईपी एड्रेस क्या था अली का, one nine two dot one six eight dot one dot one. Enter किया, अब यहाँ से भी रिप्लाई आ रहा है, यानी दोनों एक्टिव हैं। रिप्लाई में देखो ना कि आपको ये बता रहा होता है कि one nine two dot one six eight dot one dot one से रिप्लाई आ रहा है, इतने बाइट का डाटा उसने रैंडम सेंड किया था और इतने टाइम में सेंड किया था। तो ये दोनों चीज़ें यहाँ से श्योर हो गई कि दोनों पीसी आपस में कनेक्टेड हैं और दोनों एक दूसरे के डाटा को एक्सेप्ट कर रहे हैं। अब ये चीज़ जो है ना कि भाई अली ने अहमद को कोई डाटा भेजा या अहमद ने अली को कोई डाटा भेजा, इसकी हम रियल टाइम सिमुलेशन कैसे कर सकते हैं, हम देख कैसे सकते हैं कि डाटा जा कैसे रहा है। मैंने आपको आपकी लेक्चर्स में एक चीज़ बताई थी कि हम टाइम को इतना स्लो करके बेसिकली पैकेट्स जाते हुए यानी डाटा जाता हुआ देख सकते हैं। तो हम बेसिकली वही चीज़ इस PacketTracer में यहाँ कोने में देखो सिमुलेशन लिखा हुआ है, सिमुलेशन में जाके ये काम करेंगे। हम सिमुलेशन पे सिंपल क्लिक करेंगे और तो हमारे पास ये विंडो नज़र आ जाएगी। हम दोबारा अली के पीसी पे क्लिक करेंगे और दोबारा से जो है वो कमांड प्रॉम्प्ट में जाएंगे। सिंपल यहाँ पे एक पिंग जनरेट करेंगे, रैंडम सिग्नल जनरेट करेंगे one nine two dot one six eight dot one dot two. हमने अहमद के पीसी का आईपी एड्रेस डाला और हमने एंटर दबा दिया। अब जैसे ही एंटर दबाया ना तो हम इस विंडो को थोड़ी सी मिनिमाइज़ कर देंगे, नीचे कर देंगे और देखोगे आप कि अली के पीसी पे एक एनवेलप जो है पैकेट की फॉर्म में शो हो गया है। तो अभी ये गया नहीं है, इसको भेजने के लिए नीचे देखो प्ले का बटन है, इस प्ले के बटन को हम दबाएंगे तो ये आपको जाता हुआ नज़र आएगा अहमद के पीसी पे। ये देखो क्लिक किया तो ये प्रॉपरली जाता हुआ अहमद के पास रिसीव हो गया है। अब अहमद दोबारा उसको एक्नॉलेजमेंट भेजेगा, ये उसने इसको एक्नॉलेजमेंट भेजी कि मुझे आपका पैकेट रिसीव हो गया और टिक का निशान बार बार शो हो रहा है। इसी तरह ये काम चार दफ़ा करेगा, ये इंश्योर करने के लिए कि भाई दोनों एक्टिव मोड में मौजूद हैं। देखो दोबारा से उसने जो है वो उसको पैकेट भेजा है, अब अहमद दोबारा रिप्लाई देगा, एक्नॉलेजमेंट देगा कि भाई मुझे आपका पैकेट, आपका डाटा रिसीव हो गया। तो ये बेसिकली हम अक्सर अपने लेक्चर्स में बात किया करते थे कि हम देखेंगे, हम सिमुलेशन में जाके देखेंगे किस तरह से हमारे जो है वो पैकेट्स रिसीव हो रहे हैं, एक्नॉलेजमेंट हो रही है, फिर रिसीव हो रहे हैं, फिर एक्नॉलेजमेंट हो रही है। और तो हमने बेसिकली आज PacketTracer की लैब वन में हमने ये देख लिया कि किस तरह से जो है वो पैकेट्स जाते हैं और रिसीव होते हैं और एक्नॉलेजमेंट होती है। और बेसिकली एक डाटा कम्युनिकेशन का जो हमने मेन पार्ट जो है वो हम आज सिमुलेशन में हमने देख लिया। तो हमने आज बेसिक लैब परफॉर्म की है, दो पीसी लिए हैं, उनको ज्वाइन किया है, एक Peer to Peer network बनाया है और सिंपल सा एक नेटवर्क है। अब देखो मेन चीज़ क्या थी कि दो पीसी थे हमारे पास, दो पीसी ने आपस में कम्युनिकेशन की, एक Peer to Peer network बना लिया। अब लेट से मान लो कि दो से ज़्यादा पीसी हैं, तो फिर हम क्या करेंगे? दो से ज़्यादा पीसी हैं तो दो से ज़्यादा पीसीस को ज्वाइन करने के लिए हम स्विच का सहारा लेंगे, क्योंकि स्विच में बेसिकली बहुत सारी ईथरनेट पोर्ट्स होती हैं और जो मुख्तलिफ़ पीसीज़ हैं वो आपस में ज्वाइन हो जाते हैं। तो ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो को यहाँ क्लोज़ करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि दो से ज़्यादा पीसीज़ को अगर हमने ज्वाइन करना है थ्रू अ स्विच तो वो किस तरह से होता है।